Good morning 4th class students, this is our chapter 3, worksheet number 4, chapter 3 की worksheet 4 है, यह practice book की exercise है आपकी, इसका जो first question है, वो है, one pair of football shoes, one pair of football shoes cost rupees 628, एक pair है shoes का, उसकी cost कितनी है, 628 rupees है, find the total cost of 120 such pairs, अगर एक shoes का जो pair है, वो 628 rupees का है, तो हमें बताना है, कि 120 pairs अगर होंगे, 120 pairs अगर होंगे, तो उनकी cost है कितनी होगी, तो हम क्या करेंगे, दोनों को multiply कर देंगे, उन दोनों को, 0, 628 into 120, 0 को सबसे पहले इन तीनों से multiply करेंगे, तो 0, 8, 0, 0, 2, 0, 0, 6, 0, now multiply का sign लगाएंगे, फिर 2 का तीनों में multiply करेंगे, 2, 8 होगा 16, 16 का लिखेंगे 6, और 1 होगा carry इस पर, 2, 2 होगा 4, 4 में 1 प्लस करेंगे, वो carry को प्लस करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 5, 2, 6, 12, अब 1 का multiply करेंगे, तो दो बार multiply के sign लगाएंगे, 1, 8, 8, 1, 2, 2, 1, 6, 6, अब इन सब क्लस करेंगे, 0 का 0, 6 का 6, 5 और 8 होता है, 13, तो 13 का 3 कैरी लगी, 1, 2 और 2, 4, 4 और 1, 5, 6 और 1, 7, I say the speed of an aeroplane is 675 km per hour, aeroplane की speed 675 km per hour की, मतलब हर घंटे की, how much distance will each cover in 16 hours, मतलब 16 hours में 16 घंटों में जो है, वो कितने distance जो है, cover करेंगा, तो इसको multiply करेंगे, 6, 5, 30, 30 का 0, कैरी लगाई, 3, मैंने कैरी नहीं लगाई, लेकिन 3, ऐसे याद लख़वा भी आप, 6, 7, 42, 42 में अगर हम 3 कैरी को प्लस करेंगे, तो क्या आएगा, 45, तो 45 का हम लोग लिखेंगे, 5, कैरी इस पर आएगी, 4, 6, 6 और 36, 36 में 4 प्लस करोगे, तो क्या होगा, 40, फिर multiply का sign, 15, 5, 17, 7, 16, 6, अब इन सब को प्लस करेंगे, जीरो का 0, 5, 5, 10, 10 का 0, कैरी 1, 7 और कैरी 1 को प्लस किया, तो 8, 4, 6, 10, ना थर्ड क्येशन है, फॉर ए स्कूल ट्रिप, 126 स्टुदेंट्स कॉलेक्टेड मनी, एक स्कूल ट्रिप जा रहा है, जिसमें 126 स्टुदेंट्स है, जिससे मनी कलेक्ट की गई है, इच स्टुदेंट्स गया रुपीज 540, कैल्कुलेट्स टोटल अमाउंट दे कलेक्टेड, मतलब हर एक स्टुदेंट्स ने कितने रुपीज दिये हैं, उस स्कूल के लिए 540, तो हमें पता लगाना है कि 126 स्टुदेंट्स अगर 540 रुपीज दिये हैं, तो टोटल कितने रुपीज जो है, अमाउंट कलेक्ट हुआ है, तो 120 स्टुदेंट्स इसको 540 से मल्टिप्लाय करेंगे, तो आपका यह आएगा, लास्ट प्रेशन है आपका, पायल है 121 रुपीज है, तो हमें बताना है कि इसके पास टोटल कितने रुपे है, कितनी मनी है उसके पास, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको मल्टिप्लाय करना आपको आता है, तो आप इसको मल्टिप्लाय कर देंगे, okay so this is your last worksheet of this chapter यापके वक्षीट की आपके चैप्टर की लास्ट वक्षीट है okay thank you